Hello everyone, I welcome you all at Pathfinder platform. Pathfinder platform में आपका स्वागत है। देखिए, china ने फिर से अपनी हिपोक्रेसी की सीमा को पार कर दिया है। एक तरफ china कहता है कि वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर ग्लोबल टेररिज्म को खत्म करना चाहता है, और दूसरी ओर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पाक बेस्ड terrorist को blacklist होने से बचाता रहता है। जी हाँ, अभी देखिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की 1267 कमेटी के अंदर यूएस और India ने मिलकर एक मूव लिया था to blacklist 26/11 mastermind Sajid Mir. Sajid Mir जो कि एक बहुत डेडली terrorist है, जो कि एक बहुत डेडली terrorist ऑर्गेनाइजेशन लश्कर ए तैयबा का एक सरगना है, उसको blacklist करने की कोशिश की थी यूएस और India ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर। china ने उस मूव को ब्लॉक कर दिया है। तो एक बहुत ही खतरनाक बात है कि china पाकिस्तान का बड़ा भाई बनने की कोशिश कर रहा है और इसके अंदर ये बहुत ही नेगेटिवली, नेगेटिव वे के अंदर कर रहा है कि Pakistan-based terrorist जो है उनको ब्लॉक होने से बचा रहा है, उनको blacklist होने से बचा रहा है, उनके ऊपर सैंक्शंस लगाने से यहाँ पर बचा रहा है। तो यहाँ पर देखिए कि अगर आप देखेंगे 11 मई को भी आ, जो china ने इसी तरह का एक एफर्ट करा था, जैश ए मोहम्मद की लीडर अब्दुल रऊफ अजहर को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर से blacklist होने से बचाया था। और कल का न्यूज ये है कि यहाँ पर Sajid Mir को, देखिए जून 20 का ये न्यूज है, Sajid Mir को अगेन blacklist होने से बचा लिया है। तो एक तरह से पाक terrorist का ये एक तरह से क्या बन गया है, बड़ा भाई बन गया है china यहाँ पर। तो India ने इस चीज को बहुत क्रिटिसाइज करा है और India ने कहा है कि देखिए अगर हम टेररिज्म से फाइट करना चाहता है सिंसियरली तो जो ग्लोबल आर्किटेक्चर है उसको अपन को चेंज करने की बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है। कोई भी कंट्री आकर अपने छोटे-छोटे इंटरेस्ट को लेकर, ठीक है, यहाँ पर terrorist को बचाती है, एक बहुत ही बुरी बात है। इस सब चीज को हम डिटेल के अंदर अंडरस्टैंड करेंगे, but before that I want to let you know that आप pathfinder प्लेटफॉर्म पर है और pathfinder प्लेटफॉर्म आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बैच लेकर आया है, अग्निपथ बैच। UPSC CSE की कॉम्प्रेहेंसिव प्रिपरेशन यहाँ पर कराई जाती है सिर्फ सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए के अंदर, जिसके अंदर आपको 900 प्लस आवर्स का लाइव क्लासेस दिया जाएगा, जिसके अंदर आपको 900 प्लस आवर्स का लाइव क्लासेस के साथ साथ आपको प्रीलिम्स और मेंस का टेस्ट सीरीज यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप प्रीलिम्स सक्सेसफुल कर जाते हैं तो स्पेशल आंसर राइटिंग प्रोग्राम भी आपको यहाँ पर करवाया जाएगा। इसके साथ साथ वो सारी चीजें जो कि एक UPSC CSE एस्पिरेंट को चाहिए सभी आपको मिलेगी। ध्यान रखिए ये बैच थर्ड जुलाई से स्टार्ट हो रहा है और आपको जो कोड यूज करना है वो करना है LIVEDV, जिससे कि आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिले। वन कोड मैक्सिमम बेनिफिट, इसके अंदर बहुत सारे बेनिफिट्स आपको यहाँ पर मिलेंगे, राइट। तो यहाँ पर एक समुद्र मंथन नाम का फ्री टेस्ट भी हम कंडक्ट कराने वाले हैं, जिसके अंदर 50 एमसीक्यूज आपको सॉल्व करने हैं 60 मिनट्स के अंदर। 11 जून को ये, अ, टेस्ट होगा 10:30 एम पर, जिसके अंदर बहुत सारे प्राइजेस आप यहाँ पर जीत सकते हैं। ये सारे फीचर्स हैं जो हम अग्निपथ बैच के अंदर आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, LIVEDV कोड यूज करना है जिससे कि आपका फीस रिड्यूस हो जाएगा और बहुत सारे अदर बेनिफिट भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। अग्निपथ प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, मेंस टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। ये हमारी टीम है जो डिफरेंट इनोवेटिव मैनर के अंदर आपको टीचिंग प्रोवाइड करती है और pathfinder ने अग्निपथ बैच की लाइन पर ही बोध बैच यहाँ पर हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स के लिए लॉन्च करा है, वो भी seven thousand nine hundred ninety nine rupees के अंदर है और वो सारे फीचर जो कि अग्निपथ बैच के अंदर दिए जा रहे हैं इसमें भी वो यहाँ पर दिए जाएंगे। वापस से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जब भी आप आ, Subscription लेते हैं तो LIVEDV कोड यूज करें, इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं। एक बार आप कोड यूज करेंगे तब आपको यहाँ पर पता चलेगा। देखिए Sajid Mir, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये Sajid Mir है और ये एक तरह से सीनियर मेंबर है पाकिस्तान बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन का, terrorist ऑर्गेनाइजेशन लश्कर ए तैयबा का, राइट। और इनका नवंबर 2008 के अंदर जो भारत के अंदर अटैक हुए थे मुंबई के ऊपर, राइट, उनके ऊपर इनका एक बहुत बड़ा हाथ है। ऐसा माना जाता है कि एक मास्टरमाइंड थे जिन्होंने पूरी प्लानिंग करी थी और जब terrorist वहां पर अटैक कर रहे थे तो उनसे बिल्कुल कॉन्टेक्ट के अंदर ये थे। तो देखिए Mir is a senior member of Pakistan based LeT and is wanted for his involvement in November 2008 terrorist attack in the Mumbai. यहाँ पर आप देख सकते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने भी कहा है कि इनका LeT ऑपरेशंस का मैनेजर है ये, है ना, और ये जो है अटैक प्लान करता है और playing a leading role in the planning, preparation and execution of the 26/11 attack, right. तो इस तरह से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और भारत ने मिलकर इनके खिलाफ एक तरह से यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर अर्जी लगाई थी कि इनको, इनके ऊपर सैंक्शंस लगा लेने चाहिए, इनको blacklist कर देना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए ये मीर जो है Sajid Mir, इनके ऊपर 5 मिलियन यूएस डॉलर का बाउंटी भी है, मतलब इनके ऊपर इमा-, इनाम भी है, जो इसको पकड़ कर देगा उसको 5 मिलियन डॉलर यूएस बिलियन डॉलर यहाँ पर मिलेगी। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने इस तरह का इनाम रखा है 26/11 mumbai terror attack के ऊपर। इनको ये एक मोस्ट wanted terrorist है। जून के अंदर ऐसा बोला जाता है कि मीर को, मीर को जो है 15 साल की जेल हुई, पर पाकिस्तान के ने कहा कि पाकिस्तान के एंटी टेररिज्म कोर्ट ने इनको जेल दी 15 साल की, पर पाकिस्तान इस तरह से बोलता है कि ये तो मर चुका है, Sajid Mir मर चुका है, और इस तरह से पाकिस्तान ने कहा कि हमने इसको सजा तो दे दी है पर वो मर चुका है, Sajid Mir की डेथ हो चुकी है। पर वेस्टर्न कंट्रीज को इस पाकिस्तान पे बिल्कुल बिलीव नहीं है। वेस्टर्न कंट्रीज ने कहा है कि अगर ये मर चुका है तो आप इसका डेथ का प्रूफ हमें दें। यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ कि एफएटीएफ जिसने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट के अंदर डाल दिया था, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, उसने भी ये डिमांड करी थी कि भाई देखिए Sajid Mir जो है, जो terrorist फाइनेंसिंग के अंदर एक बहुत बड़ा नाम है, उसको आप हमको बताएं कि उसका प्रूफ ऑफ डेथ हमें दे, राइट। अब देखिए मास्टरमाइंड है 26/11 अटैक, जब 26/11 का अटैक हुआ था ताज होटल के ऊपर, ठीक है, तो उसका ये मास्टरमाइंड है। एक्चुअली इसने पूरी प्लानिंग करी थी, इसने एक पर्सन को प्लान करा था डेविड कोलमैन को, ठीक है, जो कि पाकिस्तान अमेरिकन और FBI drug enforcement authority informer था, राइट। और इसने क्या करा था, इसने मुंबई के अंदर हेडले को भेजा था और ये, ये उसको ये बोला था कि आप टारगेट्स को ऑब्जर्व करो, टारगेट्स को पिन पॉइंट करो, कहाँ कहाँ हमको अटैक करना है। और यहाँ पर terrorist को ट्रेन करने के अंदर भी इन्होंने काम करा था Sajid Mir ने, और वहां पर जब terrorist अटैक कर रहे थे तो उनको इंस्ट्रक्शन भी लगातार Sajid Mir दिए जा रहे थे। तो इतना खतरनाक terrorist है, इतना डेडली terrorist है, जिसको blacklist करने की हमने कोशिश करी थी, पर china ने पाकिस्तान का बड़ा भाई बनते हुए इस terrorist को blacklist होने से बचा लिया। अब देखिए हम समझते हैं कि blacklist कैसे होते हैं और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल 1267 कमेटी, ये क्या है ये हम इसके अंदर समझते हैं। तो ये समझो, ये जो कमेटी है वो 1999 के अंदर बनी, राइट, 1999 के अंदर बनी हुई कमेटी है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि इसका नाम Daesh and al Qaeda sanction committee भी था, बिकॉज 1999 के अंदर आप देखेंगे यहाँ पर अलकायदा बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट था, तो दाइश एंड अलकायदा कमेटी भी इसका नाम इसके अंदर इस तरह से दिया जाता है, one and the same thing. इसके मेंबर्स अगर हम बात करें तो इसके members 5 permanent members of United Nation Security Council, उसके अलावा 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स जो होते हैं वो भी इसके क्या है, मेंबर है। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे United Nation Security Council 1267 committee के अंदर 15 मेंबर्स हैं, राइट। और इसके अंदर क्या होता है कि अगर मान लीजिए किसी भी एक पर्सन को blacklist करना होता है, अगर मान लीजिए वो blacklist हो जाता है तो उसके ट्रैवल बैन, ट्रैवल के ऊपर बैन लगा दिया जाता है कि किसी भी कंट्री के अंदर वो ट्रैवल नहीं करेगा, वो किसी भी कंट्री से आर्म्स नहीं खरीदेगा, आर्म एम्बार्गो यहाँ पर लगा दिया जाता है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, उसके सारे जो एसेट होते हैं उसको फ्रीज कर लिया जाता है, उसके सारे एसेट्स को यहाँ पर फ्रीज कर लिया जाता है जो भी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अंदर है। तो अगर मान लीजिए Sajid Mir हो जाता, ठीक है, blacklist हो जाता, तो ये सारे रेस्ट्रिक्शंस उसके ऊपर लगा देती United Nation Security Council. But यहाँ पर अगेन मैं कह रहा हूं कि china ने उसको बचा लिया है, blacklist होने से बचा लिया है। देखिए प्रोसीजर क्या होता है ये हम इसके अंदर समझें आप। तो प्रोसीजर ऐसा है कि कोई भी मेंबर स्टेट किसी भी ग्रुप को या किसी भी इंडिविजुअल को या किसी भी एंटिटी को के खिलाफ प्रपोजल दे सकता है, पर प्रपोजल ऐसे खाली प्रपोजल नहीं देना होता, इस प्रपोजल के साथ उसको एविडेंस भी देने होते हैं, प्रपोजल के साथ एविडेंस भी देने होते हैं कि कहीं किस तरह से वो terrorist या फिर terrorist organisation financing, planning, facilitating या प्रिपेयरिंग या फिर कोई भी एक्ट और एक्टिविटी इस तरह की कर रही है, terrorist एक्टिविटी इस तरह की कर रही है जो कि अलकायदा से रिलेटेड है, या फिर I S I L, I S I S का पुराना नाम है आई एस आई एल, इससे रिलेटेड है या इससे एफिलिएटेड है या फिर कोई और ग्रुप से एफिलिएटेड है, तो यहाँ पर ये प्रूफ देना होता है और उस प्रूफ देने के बाद ये प्रपोजल जो होता है वो सभी मेंबर्स को भेजा जाता है और 5 दिन का टाइम इनको दिया जाता है। अगर किसी भी मेंबर को यहाँ पर कोई भी दिक्कत होती है तो वो इसके ऊपर ऑब्जेक्शंस अपना क्या कर सकता है, रेज कर सकता है। तो देखो ऑब्वियसली 5 दिन का टाइम पीरियड दिया तो china ने सितंबर के अंदर इसके ऊपर ऑब्जेक्शन रेज करा और china ने कहा कि हम इसके ऊपर टेक्निकल होल्ड लगाना चाहते हैं। अब इस, इस शब्द को समझिए, टेक्निकल होल्ड का मतलब क्या है। टेक्निकल होल्ड का मतलब ये है कि china ये कह रहा है कि हमें अभी इसके बारे में और इंफॉर्मेशन चाहिए, जिन स्टेट्स ने इसके ऊपर क्या करा है, सैंक्शंस लगाने की प्रपोजल दिया है, उनसे और स्टेट और हमको क्या चाहिए, और हमको इंफॉर्मेशन चाहिए और हम उसको स्टडी करेंगे और उसके बाद अपना डिसीजन लेंगे। तो देखिए ये है सितंबर 2022 की न्यूज़ जिसके अंदर china ने ब्लॉक करा है 26 11 Mumbai attacker को एक्चुअली यहाँ पर आप देख सकते हैं कि china ने यहाँ पर क्या करा है, एक तरह से होल्ड लगाया है, होल्ड लगाया है इसके प्रपोजल यूनाइटेड नेशंस के अंदर जो यूएस और India ने को स्पॉन्सर करके प्रपोजल दिया था उसके ऊपर होल्ड लगाया है। तो टेक्निकल होल्ड का मतलब आप समझ गए। अब इस टेक्निकल होल्ड लगाने के बाद छह महीने का टाइम दिया जाता है कि छह महीने तक आपको जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, जैसे china को छह महीने का टाइम दिया होगा कि आपको जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है वो आप इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें, ठीक है, और इस पर अपना पॉइंट बताएँ कि आप इसको आ, मान रहे हैं या इसको blacklist कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे। तो यहाँ पर देखिए एडिशनल थ्री मंथ्स भी आप ले सकते हैं इसके अंदर, अगर छह महीने के अंदर ये एक्सरसाइज पूरी नहीं होती तो तीन महीने और ले सकते हैं। तो china ने ये नौ महीने लिए और china ने फाइनली ये डिसाइड करा कि यहाँ पर क्या करेंगे, हम इसको ब्लॉक होने से बचाएँगे, हम इसको blacklist होने से बचाएँगे। और china ने फाइनली आप देखेंगे तो china ने ब्लॉक कर दिया India का प्रपोजल को, India और यूएसए का जो प्रपोजल था उसको ब्लॉक कर दिया। और 26/11 का अक्यूज्ड Sajid Mir अब blacklist नहीं होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर। तो ये बहुत खतरनाक स्टेप है वर्ल्ड सिक्योरिटी के ऊपर, क्योंकि देखिए terrorist किसी के सगे नहीं होते हैं, किसी भी रीजन के। अगर आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर बेस्ड terrorist है तो कहीं पाकिस्तान को ये इफेक्ट नहीं करेगा, नहीं ये कर सकता है, china को भी इफेक्ट कर सकता है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, पूरे ग्लोब को इफेक्ट इफेक्ट कर सकता है। तो terrorist की जो आइडियोलॉजी है that is very very dangerous for the international security, international security. और इस तरह का स्टेप china ने उठाया है तो इसको पूरे वर्ल्ड को मिलकर क्रिटिसाइज करना चाहिए। देखिए India की रिएक्शन तो वही है, India ने कहा है कि देखिए कि कुछ जेन्युइनली रॉन्ग है ग्लोबल काउंटर टेररिज्म आर्किटेक्चर के अंदर, ठीक है, जिसके अंदर देखो कि इतनी सारी कंट्रीज बोल रही हैं कि इस, ये एक terrorist है, ग्लोबल terrorist है, इसको ग्लोबल terrorist बना दो, बट एक कंट्री के मूव के कारण यहाँ पर इसको ग्लोबल terrorist नहीं बनाया जा रहा है। तो बहुत ही ज्यादा कुछ ना कुछ जेन्युइनली रॉन्ग है, इसको हमको रिफॉर्म करने की जरूरत है। देखिए china, India ने बहुत ही हार्श वर्ड के अंदर कहा है, if we can not get establish terrorist who have been banned across the global landscape, जो कि ग्लोबल लैंडस्केप के ऊपर पूरा बैन है, और हम अगर उस terrorist को, एस्टेब्लिश terrorist को बैन नहीं कर पा रहे हैं यूनाइटेड नेशन काउंसिल के अंदर due to some geopolitical interest, किसी जियो कंट्री की जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट के कारण कोई कंट्री पाकिस्तान को सपोर्ट कर, जैसे china यहाँ पर पाकिस्तान का बड़ा भाई की तरह रोल प्ले कर रही है कि भाई तेरे terrorist को तो मैं क्या करूंगा, बैन नहीं होने दूंगा। तो ऐसा अगर हम करते रहेंगे तो यहाँ पर हम चैलेंज ऑफ टेररिज्म से फाइट नहीं कर पाएंगे। इस तरह का India ने यहाँ पर रिएक्शन दिया है। I hope this is clear to everyone. That's all for today's video. मैं यहाँ पर आपको वापस बताना चाहता हूँ कि आपके लिए हम एक बहुत इंपॉर्टेंट बैच लेकर आए हैं, अग्निपथ बैच, जिसके अंदर हम जो आपको रिक्वायर्ड है UPSC CSE की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है, जैसे 900 प्लस आवर्स की लाइव क्लासेस यहाँ पर रहेगी, प्रीलिम्स मेंस का टेस्ट सीरीज यहाँ पर रहेगा। प्रीलिम्स जब आप क्लियर कर लेंगे तो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है जिसके अंदर आ, आपको आंसर राइटिंग स्किल्स यहाँ पर फिर से सिखाई जाएंगी, ठीक है, मेंस के लिए प्रिपरेशन कराई जाएगी। ये सब फीचर्स आपको मिलेंगे सिर्फ seven thousand nine hundred ninety nine rupees के अंदर। आप यहाँ पर थर्ड जुलाई को ये बैच स्टार्ट हो रहा है, आप इस बैच को सब्सक्राइब कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दे रखे हैं, LIVEDV कोड आपको यूज करना है to get the maximum benefits. So that's all for today's video. Thank you so much, bye bye, take care and have a nice day.